Rupauli upchunav की घोषणा हो चुकी है, 10 तारीख को चुनाव होना तय है और ऐसे में चर्चे में है bima bharti एक बार फिर से रुपौली upchunav में फिर से bima bharti चुनाव लड़ेंगी। आज इन सभी मुद्दों पे बातचीत करेंगे। हमारे साथ बातचीत करने के लिए पूर्व विधायिका bima bharti जी हैं। बीमा जी, बहुत बहुत स्वागत करेंगे।
चलिए आपको भी।
Devesh chandra thakur JDU के नवनिर्वाचित सांसद हैं सीतामढ़ी से, वो बयान दे रहे हैं कि हम Yadav, मुसलमान और कुशवाहा का काम नहीं करेंगे, वो हमारे घर आए और चाय पी के जाए लेकिन हम काम नहीं करेंगे। कैसे देखते हैं?
ये तो बहुत दुखनीय बात है। देखिए, प्रतिनिधि जो है जब जीतने के बाद वो जो है कि जब इलेक्शन होता है तो कई कैंडिडेट उम्मीदवार रहते हैं, तो उसमें कोई एक ही का जीत होगा।
हम्म, हम्म, हम्म,
अब जब जीत गए हैं तो सबके लिए वो सांसद है, सबके लिए वो माननीय है, सबका काम होना चाहिए।
बिल्कुल, हम्म, हम्म,
ऐसा नहीं है कि कुशवाहा वोट नहीं दिया है तो उसको काम नहीं करेंगे, मुस्लिम वोट नहीं दिया है तो उसका काम नहीं होगा, और कौन किसके ज़्यादा वोट नहीं वोट दिया है तो उसका काम नहीं होगा, ऐसा कोई नहीं होता है।
हम्म, Yadav. हम्म, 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 हम्म,
आप कहीं भी नेता से नहीं सुने होंगे कि, कि जो नहीं वोट दिया है उसको हम जो है काम नहीं करेंगे।
हम्म,
तो इस तरह का जो उसका जो बयान दिए हैं यह बहुत बिहार के लिए दुखनीय है।
हम्म,
एकदम बिल्कुल प्रतिनिधि को इस तरह से नहीं बोलना चाहिए जिस तरह से उन्होंने बोला है।
जी,
उस सब के लिए बराबर है, जब जीत गए तो सबके लिए है।
बिल्कुल, बिल्कुल। आम जनता से क्या अपील करेंगी? रुपौली की जनता से 5 बार की लगातार विधायिका रही bima bharti, क्या छठे बार फिर से अपने जनता के बीच जाने वाली हैं, क्या अपील करेंगी?
बिल्कुल, हमारे जो रुपौली के जनता है महान है और इस बार जो है चुनाव मैदान में फिर से हम जा रहे हैं और जनता का स्नेह प्यार इस बार भरपूर मिलेंगे।
उम्मीद है।
बिल्कुल उम्मीद नहीं, पूरा भरोसा है। लोकसभा का चुनाव अलग है, विधानसभा का चुनाव अलग होता है। कोई दस साल से मेहनत कर रहे थे, कोई डेढ़ साल से मेहनत कर रहे थे, हमको समय नहीं मिला, समय का अभाव के कारण लोग को हम कन्विंस नहीं कर पाए, पब्लिक के बीच हम नहीं जा पाए।
हम्म,
जो मतदाता था उसको समझ में नहीं आ रहा था कि किस छाप है bima bharti का, तीर है कि क्या है, नहीं हम कंफ्यूज थे, समझा नहीं पाए, इसके कारण से इस तरह का हुआ हार।
कंफ्यूज थे वोटर। हम्म,
तो राजनीति में हार और जीत होते रहता है, इसका मतलब नहीं है कि आप हार गए तो राजनीति करना छोड़ दीजिएगा, चुनाव लड़ना छोड़ दीजिएगा, जनता का छोड़ दीजिएगा।
हम्म, बिल्कुल,
इसलिए हम जनता का जो स्नेह प्यार मिला है, कभी न जनता हमको छोड़ा है, ना उसको हम छोड़ेंगे।
मतलब हार के बाद भी चुनौती लेने के लिए तैयार हैं bima bharti.
बिल्कुल बिल्कुल एकदम।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। तो हमारे साथ bima bharti थी, पूर्व विधायिका हैं, लगातार रुपौली से 5 बार की विधायक रही हैं। upchunav होने वाला है, upchunav में एक बार फिर से आरजेडी की तरफ से प्रत्याशी के तौर पे ये वहां की प्रत्याशी बनेंगी। bima bharti साफ शब्दों में कह रही हैं कि Nitish kumar जी डर गए हैं, उन्हें लगता है कि हम जो है फिर से वहां पे लड़ेंगे तो इस बार हम जीत जाएंगे। उस डर से हमें हमारे पति को और हमारे बच्चे को उठाने का प्रयास किया जा रहा है, किसी भी बहाने से उन्हें गिरफ्तार करने का प्रयास किया जा रहा है। मामला 2 तारीख का है, लेकिन जैसे ही ये खबर सामने आई कि हमें टिकट मिलने वाला है, हमारे पति और हमारे बच्चे को परेशान किया जा रहा है। आपकी क्या प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा।
Live long news देख रहे थे आप, मेरा नाम khushbu roy है, बहुत बहुत धन्यवाद।